तिरसठ हज़ार नौ सौ वैकेंसीज आने वाली है गाइस सब डिपार्टमेंट में, चाहे जेई की बात किया जाए, AE की बात किया जाए या अदर डिपार्टमेंट हो। ये वैकेंसीज कहाँ आएगी, क्वालिफिकेशन क्या होगी, कितनी वैकेंसीज आपकी असिस्टेंट इंजीनियर में आएगा, जेई में आएगा, क्या पॉलिटेक्निक टीचर्स में आएगा या इंजीनियरिंग कॉलेज के टीचर्स में आएगा, इन सारी चीज़ों को इन वीडियो में हम। नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है Technical Exam यूट्यूब चैनल में। कैसे हो सभी लोग? तो आज का टॉपिक ये है कि बिहार में सरकारी नौकरी की बम्पर भर्ती, बिहार बजट पेश हुआ। बिहार बजट पेश होते ही उनमें वैकेंसियों का भरमार आ गया। अब वैकेंसीज की बात किया जाए तो यार तीन चीज़ों में डिवाइड है। एक तो आयोग, आयोग से भर्ती, उसके बाद टीचरों की भर्ती, पुलिस और स्वास्थ्य विभागों की भर्ती। आयोगों में भर्ती में टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो है तिरसठ हज़ार नौ सौ है। उसके बाद इसमें जो बीपीएससी की भर्ती है उनचास हज़ार है, बीएसएस की भर्ती उनतीस सौ है और BTSC की भर्ती बारह हज़ार है। अब बीपीएससी में बहुत सारे डिपार्टमेंट होते हैं, ऐसा नहीं कि बीपीएससी में आपके सिविल सर्विसेज होते हैं या और भी सारे एग्जाम होते हैं। तो बीपीएससी में उनचास हज़ार में भर्ती में आपकी इंजीनियर्स जो भी बीपीएससी यही कहते हो ना असिस्टेंट इंजीनियर, वो वैकेंसीज होगी कुछ सात आठ सौ हज़ार वैकेंसीज हो सकती हैं, कुछ भी हो सकती है, एनीथिंग इज पॉसिबल। और BTSC में जेई के लिए अच्छी खासी वैकेंसी होती है चार से पाँच हज़ार, वो अभी देखो कैंसिल नॉन कैंसिल चल ही रहा उसमें हंगामा, तो वो भी एक वैकेंसीज आपको मिलेगी। BSSC में भी उतनी तो वो नॉन Technical मोस्टली होता है, Technical पोस्ट के लिए नहीं होता है, तो इसमें कुछ ना कुछ वैकेंसी तो बीपीएससी और BTSC में वैकेंसी आपको इंजीनियरिंग फील्ड में मिलेगा और नॉन इंजीनियरिंग वालों के लिए भी तो फ़ायदा है। टीचरों की भर्ती की बात की जब प्राइमरी टीचरों की भर्ती अड़तालीस सौ सात सौ बासठ। उसके बाद वैकेंसीज के प्राइमरी स्कूल का मैंने बता दिया। उसके बाद मिडिल स्कूल के फिजिकल Teacher के लिए आपको ऑलमोस्ट 6000 वैकेंसीज हैं और ये Pdf मिल जाएगा जी। ये पिक्चर दैनिक जागरण ने जो साझा किया, इसको मैं टेलीग्राम ग्रुप में डाल दूंगा Technical अंडर स्कोर एग्जाम वन में, वहां से आपको ईजिली मिल जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपकी आठवीं और प्लस टू क्लास के टीचरों के लिए आपकी वैकेंसीज है। प्राइमरी के प्रधान शिक्षक के लिए चालीस हज़ार वैकेंसीज है। अपग्रेड और नया प्लस के फिज प्रिंसिपल की वैकेंसीज है छः हज़ार और इसमें इंजीनियरिंग और पॉलिटेक्निक कॉलेजों में तीन हज़ार प्लस वैकेंसीज है। अब इंजीनियरिंग कॉलेज में जो गवर्नमेंट इंजीनियरिंग कॉलेज होते हैं, जो बीटेक लेवल के होते हैं, उसमें Teacher की नीड होती है। उसके बाद जो पॉलिटेक्निक कॉलेजों में होते हैं वहाँ पे इंजीनियरिंग नीड होती है। तो इसमें तीन हज़ार प्लस वैकेंसीज है, तीन मतलब तीन हज़ार इक्कीस वैकेंसीज है। पुलिस की बात किया जाए आपके पचहत्तर हज़ार मतलब बहुत ज़्यादा वैकेंसीज है। देखोगे तो काउंट करोगे सात लाख से ऊपर वैकेंसीज है, एएनएम में दस हज़ार से ऊपर वैकेंसीज है। तो ओवरऑल वैकेंसीज की बात किया तो वैकेंसीज बहुत ज़बरदस्त वैकेंसीज है। ये बिहार में है और इसमें खासकर इंजीनियरिंग के लिए भी फ़ायदा है। ऐसा नहीं कि इंजीनियरिंग के लिए बजट पेश हुआ तो अभी तो अनाउंस किए तो इसको प्रोसेस लगेगा, टाइम लगेगा, ऐसा नहीं कि तुरंत तुरंत निकलता जाएगा। बट हाँ, एक साल के अंदर मतलब जो इनका अगला बजट तक में भी इसको पूरा निकाल दे वैकेंसीज के एग्जाम और सिलेक्शन होने में तो पता है आप लोगों को जब भी स्टेट एग्जाम होता है तो टाइम लगता ही लगता है। तो ओवरऑल वैकेंसीज तो ठीक है, इंजीनियरिंग के लिए आराम से पाँच से छः हज़ार वैकेंसीज हैं, इसमें से मिलने वाला है आपको पाँच छः से छः हज़ार मान के चलिए इंजीनियरिंग फील्ड में वैकेंसीज है, बहुत बम्पर वैकेंसीज है। और आप लोग प्रिपरेशन करना शुरू कर दीजिए असिस्टेंट इंजीनियर जेई के लिए, इन सारे वैकेंसीज को आपको बहुत तगड़ा मिलने वाला है गाइस, ठीक है। और भी कोई न्यूज़ हो आप चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर करिएगा। और ये जेई लेवल की वैकेंसीज, एई लेवल की वैकेंसी, जितनी भी इंफॉर्मेशन आती है सिर्फ सिर्फ technical exam यूट्यूब चैनल पे आती है। और बस यही वैकेंसी थी सरकारी नौकरी पे, नौकरी के लिए बिहार बजट पास हुआ है। बाकी टीचर्स खुश हो जाओ जो भी।